Concrete ratio use in house construction PCC के लिए डालते हैं वन फोर एट, मतलब one cement four sand eight aggregate. Column के लिए एक डेढ़ तीन एम ट्वेंटी ग्रेड में हम डालेंगे। वन का मतलब सीमेंट हो गया, ये हो गया सैंड, ये हो गया एग्रीगेट, ठीक है। Beam के लिए हम डालते हैं एक डेढ़ तीन as per I S code four five six के हिसाब से डालते हैं हम। foundation के लिए डालते हैं हम one is to five is to three, मतलब हो गया आपका वन सीमेंट, वन पॉइंट फाइव हो गया सैंड एंड थ्री हो गया एग्रीगेट। Lintel के लिए डालेंगे एक डेढ़ तीन, एस सेम यही चीज़ आएगा, ठीक है। और slab में हम यूज़ करते हैं कभी भी एक डेढ़ तीन, जो कि एम ट्वेंटी ग्रेड में ये होता है। और प्लास्टर के लिए हम यूज़ करते हैं इनर वाल, जो अंदर की तरफ जो दीवार होता है उसमें हम एक वन इस टू फोर का रेशियो का हम मटेरियल यूज़ करते हैं, ठीक है, concrete. और आउटर वाल, जो घर के बाहर वाला जो दीवार होता है आउटर साइड में, उसके लिए हम वन इस टू थ्री का रेशियो का हम प्लास्टर में यूज़ करते हैं concrete को, मसाले को, ठीक है। और ये रहा brick work, जो हम जुड़ाई का काम करते हैं, जो brick work जो होता है हमारा, उसमें जो मो जो चार इंची का दीवार होता है उसमें जो motar डालते हैं, जिसको motar बोलते हैं, वन इस टू फोर का रेशियो में, ठीक है। वन इस टू फोर बहुत सारे लोग जो नए हैं उनको नहीं समझ में आ रहा तो उनको मैं बता दूं। एक हो गया आपका, ये हो गया आपका सीमेंट, ठीक है, और ये हो गया आपका सैंड, ठीक है, ये आपका सैंड हो गया। और नौ इंची वाल के लिए हम डालेंगे वन इस टू फाइव का रेशियो, मतलब इसमें भी वही चीज़ हुआ, वन मतलब हो गया आपका सीमेंट हो गया और ये हो गया आपका सैंड, ठीक है। ये नौ इंची वाल के लिए जो मोटा वाला होता है। थिकनेस देन नौ इंची वाला, अगर नौ इंची से जो कम रहेगा उसमें हम डालेंगे वन इस टू फाइव का रेशियो। अब आप लोग कहेंगे कि इनर वाल में वन इस टू फोर और आउटर चार इंची में वन इस टू फोर और नौ इंची में वन इस टू फाइव और नौ वाल से जो पतला रहता है उसे वन इस टू क्यों, इसका जो लॉजिक है अगले वीडियो में आपको मैं बताऊंगा सारा। तो इस बेसिक नॉलेज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है दोस्तों।